ओम शांति। 18 जनवरी 2023 बाबा ने महावाक्य में हम बच्चों को जो शिक्षाएँ दी, उनका मनन करेंगे। आज पिता श्री जी के पुण्य स्मृति दिवस पर सुनाने के लिए बाप दादा के मधुर महावाक्य, जिसमें बाप दादा समझाते, मीठे बच्चे ईमानदार बन, सच्चाई से अपनी जाँच करो कि हम कहाँ तक परफेक्ट बने हैं। परफेक्ट बनने के लिए देह अभिमान की खामी निकालते जाओ। मीठे बच्चे, ईमानदार बन, सच्चाई से अपनी जाँच करो कि हम कहाँ तक परफेक्ट बने हैं। परफेक्ट बनने के लिए देह अभिमान की खामी निकालते जाओ। अर्थात स्वयं भगवान निराकार पिता परमात्मा हम बच्चों को ब्रह्मा बाप समान बनाने के लिए, अर्थात आप समान बनाने के लिए श्रीमत देते। सच्चाई से, ईमानदारी से अपना पोता मेल निकालो, अपनी जाँच करो, स्वदर्शन चक्र फिराओ, अपनी कमी कमजोरियों को मिटाते जाओ। चेक करो कि कहाँ तक हम परफेक्ट बने हैं, अर्थात हम में कोई डिफेक्ट है तो उस डिफेक्ट को बाबा की याद के बल से समाप्त करो। बाबा कहते परफेक्ट बनने के लिए, अर्थात हर डिफेक्ट को निकालने के लिए, खत्म करने के लिए देह अभिमान की खामी को निकालते जाओ, क्योंकि हम तिरसठ जन्मों से देह अभिमान में रहे हैं। देही अभिमानी बाबा हम बच्चों को बनाने आया। बाबा कहते जितना जितना देही अभिमानी बनने का अभ्यास करोगे, उतना उतना बाप समान परफेक्ट बनते जाओगे। इसीलिए बाबा आए हैं। बाबा कहते हैं मीठे मीठे बच्चों को परफेक्ट बनाने के लिए मैं आता हूं, तो बच्चों को भी ईमानदार बन, सच्चाई से अपनी जाँच करनी चाहिए कि हम कहां तक परफेक्ट बने हैं। परफेक्ट बनने की युक्ति बाबा हम बच्चों को बताते रहते हैं। मुख्य खामी बाबा बताते देह अभिमान की।
देह अभिमान ही अवस्था को आगे बढ़ने नहीं देता है, इसलिए देह को भी भूलना है। बाप का बच्चों में कितना लव रहता है, बाप बच्चों को देख कितना हर्षित होते हैं, तो बच्चों को भी बाबा कहते इतनी खुशी में रहना चाहिए। बाप को याद कर अंदर गदगद होना चाहिए। दिन प्रतिदिन खुशी का पारा चढ़ा रहना चाहिए। पारा चढ़ेगा याद की यात्रा से, वह आहिस्ते आहिस्ते चढ़ेगा। हार जीत होते होते फिर नंबरवार पुरुषार्थ अनुसार कल्प पहले मिसल अपना अपना पद पालेंगे। बाप दादा बच्चों की अवस्था को साक्षी होकर देखते और समझानी भी देते रहते। बाप दादा दोनों का बच्चों से बहुत लव है, क्योंकि कल्प कल्प लवली सर्विस करते हैं और बहुत प्यार से करते हैं। बाबा कहते, परंतु बच्चे अगर श्रीमत पर नहीं चलते तो बाप क्या कर सकते हैं? तो बच्चों को स्वदर्शन चक्रधारी बनकर स्वयं को चेक करना है। कोई भी डिफेक्ट हो, कमी कमजोरी हो, उसे बाबा को साथी सहयोगी बनाकर निकालते जाना है। तो बाबा कहते बाप समान मीठे परफेक्ट बन जाएंगे। प्रश्न किया बाबा ने भविष्य के लिए बच्चों ने बाप से कौन सा सौदा किया है, उस सौदे से संगम पर कौन सा फायदा है? भविष्य के लिए बच्चों ने बाप से कौन सा सौदा किया है, उस सौदे से संगम पर कौन सा फायदा है? उत्तर में बाबा समझाते, देह सहित जो भी कुछ कखपन है वह सब कुछ बाप को अर्पण करके बाबा को कहते हो कि बाबा हम आपसे फिर वहां भविष्य में सब कुछ ले लेंगे। यह है सबसे अच्छा सौदा। इससे तुम्हारा बाबा की तिजोरी में सब कुछ सेफ हो जाता है और अपार खुशी रहती है कि अभी यहां हम थोड़ा समय है, फिर अपनी राजधानी में होंगे। तुमको कोई पूछे तो बोलो, वाह, हम तो बेहद के बाप से बेहद सुख का वर्षा ले रहे हैं। अभी हम एवर हेल्दी एवर वेल्दी बनते हैं।
अर्थात स्वयं भगवान निराकार पिता परमात्मा भोलानाथ बनकर, बाप टीचर सदगुरु बनकर हम बच्चों को संपन्न संपूर्ण बनाने के लिए आते। तो बाबा कहते, अपना सब कुछ कखपन, कमी कमजोरियाँ, पाँचों विकार मुझ बाप को दे दो। दे दान तो छूटे ग्रहण। तो जो बच्चे बाबा पर निश्चय बुद्धि होकर अपना सब कुछ बाबा को अर्पण कर देते, वे बाप समान बाबा के दर्पण बन जाते, अर्थात प्रत्यक्षता के निमित्त बनते। तो बाबा कहते, तुमको बहुत खुशी में रहना चाहिए, क्योंकि तुम अभी इस ऊँचे ते ऊँचे श्रेष्ठ संगम युग पर ऊँचे ते ऊँचे पिता परमात्मा निराकार के मददगार बनते हो, अपना सब कुछ बाप पर बलि चढ़ते हो, बाबा की तिजोरी में ऐसे सेफ़ हो जाते हो कि मायाजीत बन जाते हो। माया कैसा भी रूप धर ले आपको हरा नहीं पाती। आप विजयी रत्न बनते हो, एवर हेल्दी एवर वेल्दी बन जाते हो। इसीलिए बाबा कहते, मीठे बच्चे, अभी तुम बहुत बहुत वैल्यूअल हीरा बनते हो। वैल्यूअल हीरे जवाहरात जो होते हैं उनको सेफ्टी के लिए हमेशा बैंक में रखते हैं। तुम ब्राह्मण बच्चे भी वैल्यूअल हो जो शिव बाबा की बैंक में सेफ्टी से बैठे हो। अभी तुम बाबा की सेफ में रहे अमर बनते हो। तुम काल पर भी विजय पहन रहे हो। शिव बाबा के बने तो सेफ हो गए, बाकी ऊंच पद पाने के लिए पुरुषार्थ करना है। दुनिया में मनुष्य के पास कितना धन दौलत है, परंतु वह सब खत्म हो जाना है, कुछ भी नहीं रहेगा। तुम बच्चों के पास तो अभी कुछ भी नहीं है, यह देह भी तुम्हारी नहीं है, तुम बाप को दे देते हो। तो जिनके पास कुछ नहीं है उनके पास जैसे कि सब कुछ है। तुमने बेहद के बाप से सौदा किया है भविष्य नई दुनिया के लिए। कहते हो बाबा देह सहित यह जो कुछ कखपन है सभी कुछ आपको देते हैं और आपसे फिर हम सतयुग में इसे वापस ले लेंगे। तो बाबा के बैंक में सेफ हो जाता है और बाबा हमें सतयुग में सब कुछ लौटा देते हैं। सुख, शांति, आनंद, प्रेम, पवित्रता, गुण, ज्ञान तथा शक्तियों से भरपूर कर देते हैं।
आगे बाबा कहते मीठे बच्चों को अपने साथ प्रतिज्ञा करनी चाहिए, हमारे से कोई ऐसे विकर्म ना हो जिसमें दिल अंदर खाती रहे। इसलिए जितना हो सके अपने को सुधारना है, ऊंच मर्तबा पाने का पुरुषार्थ करना है। नंबरवार तो है ही, जवाहरात भी नंबरवार होते हैं ना। कोई में बहुत डिफेक्ट होते हैं, कोई बिल्कुल प्योर होते हैं। बाप भी जोहरी है ना, तो बाप को एक एक रत्न को देखना होता है, यह कौन सा रत्न है, इसमें कौन सा डिफेक्ट है। अच्छे अच्छे प्योर रत्नों को बाप भी बहुत प्यार से देखेंगे। अच्छे अच्छे प्योर रत्नों को सोने की डिब्बी में रखना होता है। बाबा कहते बच्चे भी खुद समझते हैं कि मैं किस प्रकार का रत्न हूं, मेरे में कौन सा डिफेक्ट है। आज बाबा ने अव्यक्त महावाक्य 1977 के सुनाए, जिसमें बाप दादा कहते जितना ब्राह्मुखता में रहने का तुम बच्चों को अनुभव है, उतना ही अंतर्मुखी बनने का अभ्यास करो। जितना जितना अंतर्मुखी होने का, अर्थात एक के अंत में खोने का, आवाज से परे रहने का अभ्यास जितना ज्यादा होगा, उतना कर्मातीत स्टेज समीप आती जाएगी। तो बाबा कहते आवाज से परे शांत स्वरूप स्थिति अधिक प्रिय लगेगी। इस स्थिति में सदा अतीन्द्रिय सुख की अनुभूति हो। इसी अतीन्द्रिय सुखमय स्थिति द्वारा अनेक आत्माओं का सहज ही आह्वान कर सकेंगे और कहीं भी रहने वाली आत्माओं को प्रत्यक्षता करा सकेंगे, अर्थात तो उन्हें मैसेज दे सकेंगे। उन्हें भी यह अनुभव होगा कि हमें कोई ऐसे श्रेष्ठ आत्माएँ हैं जो समीप आकर मैसेज दे रहे हैं, पिता परमात्मा का संदेश दे रहे हैं।
इसीलिए बाप दादा बार बार अटेंशन खिंचाते कि खुद को शांत स्वरूप स्थिति में स्थित रखो। जितना जितना साइलेंस होंगे उतना उतना गोल्डन एज बनते जाएंगे, अर्थात स्टेज गोल्डन एज्ड होती जाएगी, कम खर्च वाला नसीन बनते जाएंगे। तो बाप दादा कहते समय रूपी खजाना, एनर्जी का खजाना और स्थूल खजाने सब में कम खर्च वाला नसीन हो जाएंगे। इसके लिए बाप दादा कहते याद रखो बैलेंस, हर कर्म में, हर संकल्प में और बोल, संबंध व संपर्क में बैलेंस हो। तो बोल, कर्म, संकल्प, संबंध व संपर्क साधारण के बजाय अलौकिक दिखाई देगा, अर्थात चमत्कारी दिखाई देगा। हर एक के मुख से, मन से यही सेवा की बाबा कहते आवाज निकलेगा कि यह चमत्कार है। समय के प्रमाण स्वयं के पुरुषार्थ की स्पीड और विश्व सेवा की स्पीड तीव्र गति की चाहिए, तब विश्व कल्याणकारी बन सकेंगे। वरदान दिया बाप दादा ने, वरदान में कहते साइलेंस की शक्ति द्वारा नई सृष्टि की स्थापना के निमित्त बनने वाले मास्टर शांति देवा भव। साइलेंस की शक्ति द्वारा नई सृष्टि की स्थापना के निमित्त बनने वाले मास्टर शांति देवा भव। शांति देवा बनने के लिए बाप दादा श्रीमत देते, साइलेंस की शक्ति को बढ़ाओ। साइलेंस की शक्ति जितना जितना बढ़ाएंगे उतना उतना नई सृष्टि की स्थापना के निमित्त बनते जाएंगे। तो बाप दादा कहते अभी समय प्रमाण सभी को शांति की, सुख की आवश्यकता है। शांति की शक्ति ही ऐसी महान शक्ति है जिससे आवाज से परे आप शांत स्वरूप स्थिति में रहने का अभ्यास करते हो। तो शांत स्वरूप स्थिति में स्थित होकर कम खर्च वाला नसीन बनकर हर शक्ति को बढ़ाते जाना, क्योंकि शांति की शक्ति में ही सब कुछ समाया हुआ है। जितना जितना आप बच्चे साइलेंस में होते, शांत स्वरूप स्थिति में स्थित होते, उतना उतना वायुमंडल पावरफुल बनता और सर्व आत्माओं को शांति का सहयोग मिलता। तो बाप दादा कहते साइलेंस की शक्ति जमा करने के लिए इस शरीर से परे अशरीरी हो जाओ। यह साइलेंस की शक्ति बहुत महान शक्ति है, इससे नई सृष्टि की स्थापना होती है। तो जो आवाज से परे साइलेंस रूप में स्थित होंगे वही स्थापना का कार्य कर सकेंगे। इसलिए शांति देवा अर्थात शांत स्वरूप बन, शांत अशांत आत्माओं को शांति की किरणें दो, विशेष शांति की किरणें देते जाओ, विशेष शांति की शक्ति को बढ़ाओ। यही सबसे बड़े ते बड़ा महादान है, यही सबसे प्रिय और शक्तिशाली वस्तु है। स्लोगन में बाबा कहते, हर आत्मा व प्रकृति के प्रति शुभ भावना रखना ही विश्व कल्याणकारी बनना है। हर आत्मा व प्रकृति के प्रति शुभ भावना रखना ही विश्व कल्याणकारी बनना है। अर्थात अभी समय प्रमाण सब कुछ तमो प्रधान है। प्रकृति, वायुमंडल, जल सब कुछ तमो प्रधान है। तो आत्मा में भी इतना पापों का बोझा है कि आत्मा भी तमो प्रधान है। तो बाबा इसीलिए कहते कि जो बच्चे सर्व आत्माओं के प्रति शुभ भावना रखते, प्रकृति के पांचों तत्वों के प्रति शुभ भावना शुभ कामना रखते, वे ही बच्चे विश्व कल्याणकारी बच्चे बनते हैं। अच्छा, ये थे बाबा के महावाक्य। ओम शांति।